So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों की तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करती हूँ। आज के इस सेशन में हम लोग jharkhand daroga new vacancy के रिगार्डिंग डिस्कशन करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आप सबों को ये बता देना चाहता हूँ, जिसका आप लंबे अरसे से एक लंबे उम्मीद को लेकर के आप काफ़ी इंतज़ार में हैं। आखिरकार आप लोग का इंतज़ार की ये घड़ी धीरे-धीरे समाप्त होती देखने को मिल रही है। जैसा कि रिसेंट सिनेरियो के मुताबिक यदि हम लोग यहाँ पे बात करते हैं jharkhand daroga का न्यू वैकेंसी के रिगार्डिंग, कोई भी वैकेंसी होता है जो कि आप लोग का गृह कारा पुलिस मुख्यालय के डिपार्टमेंट से जो भी डिफेंस की वैकेंसियाँ निकाली जाती है, उसका प्रोसेस आप लोग समझ लीजिए। पहले पुलिस मुख्यालय के द्वारा वो डाटा तैयार किया जाता है, रोस्टर तैयार किया जाता है, कहाँ पे कितनी सीट खाली है नहीं है। सो उसके बाद ये पुलिस मुख्यालय के द्वारा ये कार्मिक विभाग को अधियाचना सौंपी जाती है और कार्मिक विभाग फिर फाइनली इसे सारे चीज़ को देख करके वो जेएसएससी तक वो पहुंचाने का काम करती है और फाइनली जो जेएसएससी है वो हमें नोटिफिकेशन देने का काम करती है। तो जो ये jharkhand daroga का न्यू वैकेंसी है, ये फाइनली एक स्टेप आप लोगों का बढ़ चुका है। पुलिस मुख्यालय के द्वारा रोस्टर तैयार करके ये आप लोग का कार्मिक विभाग को सौंप दिया गया है। अब एक स्टेप बचा है, ये कार्मिक विभाग भी इसमें जो भी है वो सारे चीज़ संशोधन सारे चेकआउट करने के बाद ये फाइनली अब आप लोग का जेएसएससी को सौंपने ही वाला है। इसमें कुछ समय का है, इसमें लगेगा। जेएसएससी को जैसे ये सारे रोस्टर तैयार करके सौंप दिया जाएगा, देन फाइनली जेएसएससी इसका नोटिफिकेशन आप सबों के बीच में रिलीज कर देगी। यहाँ पे खुशी की बात तो है कि चलिए एक स्टेप हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि पुलिस मुख्यालय के द्वारा रोस्टर जो भी क्लियर करके वो कार्मिक विभाग को सौंप दिया गया है। बट यहाँ पे पेच इस बात पे फंसती है कि आखिरकार ये भर्ती आती है, चूँकि अभी भी समय कहाँ बचा हुआ है। अगस्त समझिए समाप्ति हो गया, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, यानी कि दिसंबर से नया कार्यकाल चालू प्रारंभ हो जाएगा। अब तीन मंथ में क्या ये वैकेंसी आ करके जो इसका फिजिकल है, रिटेन है, मेडिकल डॉक्यूमेंट, क्या सारे प्रोसेस हो जाएंगे? वो तो नहीं होता हुआ दिख रहा है। बट वैकेंसी तो आ जाएगी, बट क्लियर होगा नहीं होगा किसी को कुछ पता ही नहीं, क्योंकि इससे पहले बहुत सारी वैकेंसियाँ आ चुकी है, उसका कोई अता ही पता नहीं। तो ये तो बहुत ही अभी दूर की बात है। बट मैं यहाँ पे आप सबों के बीच में इस जानकारी को लेकर के इसलिए आया हूँ, जैसा कि आप देख रहे होंगे कितने लगातार बहुत सारे अभ्यर्थी होंगे जो लगातार पाँच दस वर्षों से इसकी इंतज़ार में लगे हैं कि कब jharkhand daroga का वैकेंसी आएगा। तो बस और कुछ दिन आप लोग को इस प्रकार से पेशेंस धैर्य रखने की ज़रूरत है। और हमारी माने तो ये वैकेंसी इसके कार्यकाल में नहीं आए वही ठीक रहेगा, क्योंकि वैकेंसी आने का मतलब ही क्या रहता है, यदि सही अभ्यर्थी को, मेहनत करने वाले को, जो इसका हकदार है उस सही हकदार को मिलेगा ही नहीं तो वैकेंसी आए चाहे ना आए उसका कोई मतलब ही नहीं रह जाता है।
और अच्छा इसी में होगा हम सबों जो भी विद्यार्थियों के लिए कि वैकेंसी ना ही आए तो ही बेहतर है। भले इतना दिन लेट हो ही गया है, एक दो वर्ष जो भी चार पाँच दस वर्ष लेट हो ही गया है। 2017 में दरोगा का वैकेंसी आया था, सात आठ साल बीत ही गया है, तो और एक वर्ष बीत ही जाए वही सही ठीक रहेगा, ताकि जो नया कार्यकाल में वैकेंसी आएगी वो एक साफ़ सुथरे फेयर तरीके से वो चीज़ हो पाएगी, जिसमें कि एक सही व्यक्ति को जो उसका हकदार है, जो उसके लिए इतना दृढ़ मेहनत किया है, सही व्यक्ति तक वो चीज़ उनको मिल पाए। जैसे कि 2017 में अभ्यर्थियों को मिला था, जो उसके असल में हकदार थे, जिन्होंने मेहनत किया था, उन्हीं को वो jharkhand daroga का जो भी है वो चीज़ उनके हाथ में वो चीज़ पोस्टिंग मिली थी उनको। और अभी का समय वैकेंसी आ भी रही है, कैसे एग्ज़ाम हो रहा है, क्या हो रहा है, कोई अता ही पता नहीं, किसका हो रहा है नहीं हो रहा है, सिर्फ फिजूल का इसमें सीट भरा जा रहा है। और सीट भरेगी जब भी जो भी नया कार्यकाल आएगा, सीट खाली रहेगा तभी तो जा कर के आखिरकार वैकेंसी आएगी। बट वो अलग बात है, वो तो समय ही खैर बताएगा क्या होगा नहीं होगा। लेकिन मैं आप लोगों को बस इस चीज़ का ये चीज़ सतर्क यहाँ पे कर देना चाहता हूँ, बस आप लोग और कुछ दिन तक अपने आप को पेशेंस रखने का प्रयास कीजिए, क्योंकि अभी जितनी भी वैकेंसियाँ आई हुई है ये भी कंप्लीट होगा कि नहीं होगा किसी को कुछ पता नहीं, और कंप्लीट ना हो वही बेहतर है, क्योंकि सही पर्सन को मिलना बहुत ही ज़रूरी है। अब जो अभ्यर्थी एक लंबे अरसे से तैयारी कर रहे हैं, चलिए आप लोग का जाहिर सी बात है ये प्रश्न तो उठता ही होगा, वैकेंसी नहीं आ रही है वो ठीक है, बट अभी हम लोग किस पर इन्वॉल्व हों ताकि हम लोग का जो मेंटली है वो चीज़ हम लोग का बना रहे, बैलेंस वे में बना रहे। तो आप सबों के लिए मैं जानकारी दे देना चाहता हूँ, यदि आप लोगों को, और ऐसे आप लोग पता ही होगा कि आप झारखंड का चौबीसों जिला में चौकीदार का वैकेंसी अभी आप लोग का जिला में आया हुआ है, तो आप उस वैकेंसी को भरे ही होंगे। कुछ ज़िलों में अभी भी फॉर्म फिलअप हो ही रहा है, कुछ कुछ ज़िलों में आप अपना जो भी ऑफिशियल जिला का साइट है वहाँ पे जा कर के विजिट कर सकते हैं, अन्यथा उसके रिगार्डिंग भी आप लोग को हर एक जिला का वीडियो हमारे इस प्लेटफॉर्म पे देखने को मिल जाएगा, डेट जा कर के देख लीजिए। तो आप लोग का अच्छा खासा वैकेंसी आया हुआ है चौकीदार में, हर एक ज़िला में देखिएगा कहीं पे डेढ़ सौ, कहीं पे दो सौ, कहीं पे साढ़े तीन सौ, इतना तक वैकेंसियाँ आया हुआ है। और ये बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी लेकर के आया है एक स्टेबिलिटी आप लोगों के बनाने में, जो यहाँ पे आप लोग डिसबैलेंस देख पा रहे होंगे, चूँकि लंबे समय से इस तरह वैकेंसियाँ नहीं आई हुई है, तो उस चीज़ को एक प्लेटफॉर्म बना सकता है ये चौकीदार का वैकेंसी। क्या है, कुछ समय के लिए इसी में आप लोग रह जाइए, जब आप लोग अपर पोस्ट का तैयारी कर ही रहे हैं, जब वहाँ पे फेयर तरीके से एग्ज़ाम होंगे, वैकेंसियाँ निकलेगी, तो आप उधर मूव कर जाइएगा। बट फ़िलहाल अभी के लिए किसी तरीके से आप स्टेबिलिटी बनाने के लिए आप उस वैकेंसी में शामिल हो जाइए। उसका भी कोई ज़्यादा सिर्फ दौड़ है और एग्ज़ाम है, दौड़ तो टफ है, बट क्या कीजिएगा, अभी समय है आप लोगों के पास, उस चीज़ में आप लोग काम कर सकते हैं। और यकीन मानिए जो ये चौकीदार का भर्ती है, अगला सरकार किसी का भी आए, कोई लेना देना नहीं है इसका। लेकिन यहीं दूसरी ओर बात करते हैं जेएसएससी की तरफ से जितना वैकेंसियाँ अभी निकाला गया है, यदि अगला बार दूसरी सरकार आती है तो ये सारी वैकेंसियाँ रद्द हो जाएगी, कोई भी वैकेंसी टिकने वाला नहीं है। काहे अगला सरकार जो भी नया आएगा वो तो किसी के गलत विचार को, गलत नीयत को आगे लेकर के तो बढ़ नहीं सकता है। जाहिर सी बात है वो तो नए सिरे से अपने आप में सुधार करके नए सिरे से किसी भी चीज़ को नींव रखेगी और उसको आगे ले जाने का प्रयास करेगी। तो उसमें भी एक दो वर्ष का समय लगेगा ही लगेगा सारी चीज़ें को ठीक करने में। तो तब तक आप लोग क्या कर सकते हैं, जो वैकेंसी अभी रिसेंट में चौकीदार का आया हुआ है आप इसमें ट्राई कीजिए, ये भी बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है। जो चौकीदार वाला ये भी आप लोग का फुल्ली गवर्नमेंट है, ज़्यादा इसमें किसी तरह का कोई भी वर्कलोड नहीं है। आप आराम से जितना घंटे का आठ घंटा दस घंटा ड्यूटी कीजिए, बाकी समय आप अपने स्टडी में दीजिए। यदि आपके अंदर में वो जुनून जज्बा है, आपने सोच रखा है, ठान रखा है कि मुझे अपर पोस्ट का ग्रेजुएशन लेवल की हमको करना है, तो आप चाहे सिचुएशन जो भी हो आप वहाँ तक पहुँच ही जाएंगे। तो ये चीज़ मत समझना है कि हम लोग डायरेक्ट दरोगा से कहाँ ये चौकीदार में आ गए, नहीं, उस तरीके का सोच रख करके कुछ मिलेगा नहीं, कुछ नहीं सही से अच्छा है कि कुछ हो जाए। हाँ, और हम लोग कहाँ पे थे, ये चौकीदार का भर्ती किसी का भी सरकार आ जाए ये कुछ होने वाला नहीं है, इसमें किसी तरह का कोई भी इफेक्ट प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। चूँकि ये आप लोग का डिस्ट्रिक्ट लेवल पर निकाला गया है, इसके जो भी मेन इंचार्ज है वो डिप्टी कमिश्नर है। सरकार किसी का भी हो इससे कोई लेना देना नहीं है। ये आयोग जेएसएससी की तरफ से वैकेंसी नहीं निकाला गया है कि जब चाहे तब चाहे इसको सरकार आगे पीछे कर सकती है। सो और जिस प्रकार अभी बहुत सारे ज़िलों में इसका एग्ज़ाम रिटेन, आप रामगढ़ का देख लीजिए, जहाँ तक लगता है झारखंड में जितना भी अभी वैकेंसी हुआ है, चाहे जेएसएससी हो चाहे अन्य किसी भी आयोग की तरफ से जो भी वैकेंसियाँ ली गई हो, सबसे साफ सुथरे तरीके से अभी इस झारखंड का बने हुए चौबीस साल में रिकॉर्ड का बात करते हैं, सबसे साफ सुथरा तरीका से रामगढ़ चौकीदार का भर्ती करवाया गया है। भले वहाँ रिटेन एग्जाम में सिलेबस थोड़ा इधर उधर का पूछ दिया गया था, बट चयन प्रक्रिया में यदि हम लोग बात करते हैं पूरे साफ सुथरे तरीके से चयन रामगढ़ चौकीदार के अभ्यर्थियों का किया गया है। जो उसके असल में हकदार थे, असली जो मेहनत किए थे, आखिरकार उन्हीं का वहाँ पे कंप्लीट रूप से एक फेयर तरीके से उनका सिलेक्शन हुआ है। और जिस प्रकार स्पीड से अभी हर एक ज़िला में इसका एग्ज़ाम ये सब दिया जा रहा है, रिजेक्शन लिस्ट, एडमिट कार्ड जारी किए जा रहे हैं, पूरी ये आस जताई जा रही है कि ये चौकीदार का जो वैकेंसी है ये आप लोग का चुनाव से पहले किसी भी हाल में सितंबर अक्टूबर तक हर एक ज़िला का, चौबीसों ज़िला का कंप्लीट करा लिया जाएगा। तो जब तक जेएसएससी की तरफ से उधर वैकेंसियाँ नहीं आती है तब तक आप लोग इधर मूव हो सकते हैं। इसमें भी आप लोग का अपना ज़िला झारखंड जी के बस यही पढ़ना है, कुछ एक्स्ट्रा कुछ नहीं पढ़ना है।
फिलहाल चलिए, चाहे इसके दरोगा के रिगार्डिंग यदि जैसे ही आप लोगों का नोटिफिकेशन ये सारी चीज़ें या अन्यथा कुछ भी इससे रिगार्डिंग नोटिस आता है, उसका अपडेट आप लोगों को इस प्लेटफॉर्म के तहत यहाँ पे दे दिया जाएगा।